नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आज तक आपने हमारे समाज में देखा होगा कि जब भी पति पत्नी का तलाक होता है तो अक्सर करके पति को ही पत्नी को हर्जाना देना होता है। जी हाँ, आपको बता दें कि पत्नी कहती है कि वो अपना जीवन यापन कैसे करेगी और इस वजह से जितनी भी कमाई होती है पति की उसमें से लगभग 50% पत्नी को हमेशा देना पड़ता है। लेकिन क्या हो जब आपको पता चले कि एक पति ने अपनी पत्नी से हर्जाना मांगा है, वो भी तलाक के लिए। जी हाँ, आपको बता दें बहुत ही बड़ी खबर आ रही है, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ही काम की खबर हम आपके लिए छांट कर लाए हैं और इससे निश्चित ही आपको भी आपकी लाइफ में कुछ सीखने को मिल सकता है। दोस्तों, महामारी के बीच जहां न्यायालय में जरूरी मामलों की सुनवाई हो रही है, वहीं हाल ही में दिल्ली की कोर्ट ने एक अनूठे मामले की सुनवाई की है। दरअसल दिल्ली के एक शख्स ने तलाक की लंबित कार्यवाही के बीच अपनी नौकरी कर रही पत्नी से गुजारा भत्ता पाने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। आपने अक्सर सुना या फिर पढ़ा होगा कि तलाक के मामले में अक्सर पत्नी अपने पति से गुजारा भत्ता की मांग करती है, लेकिन यहाँ मामला उल्टा है। शख्स ने कोर्ट में दलील दी है कि पिछले कई सालों से पत्नी द्वारा दर्ज मुकदमों में कोर्ट के चक्कर लगा लगाकर उसकी हालत बहुत ही बुरी हो चुकी है। पति लोकेश ने कोर्ट से कहा है कि पत्नी ने उसके खिलाफ इतने आपराधिक और दीवानी मुकदमे दर्ज कराए हैं कि अब कोई भी कंपनी उसे नौकरी देने को ही तैयार नहीं है। इसके अलावा बैंकों ने भी उसे कारोबार शुरू करने के लिए लोन देने से इनकार कर दिया है। शख्स ने कहा है कि मुकदमे झेलते झेलते उसकी माली हालत ऐसी हो गई है कि उसके सामने अब नौकरी कर रही पत्नी से गुजारा भत्ता लेने के अलावा और कोई चारा है ही नहीं। लोकेश ने कोर्ट से कहा है कि इस स्थिति में वो अपने बुजुर्ग माता-पिता की देखभाल भी नहीं कर पा रहा है। शख्स का कहना है कि फिलहाल वह अपने दोस्तों और जान पहचान वालों से उधार लेकर काम चला रहा है। वर्तमान में उसके पास आजीविका चलाने की भी कोई साधन नहीं है। दोस्तों, बता दें कि इस शख्स की जो पत्नी है उसकी इनकम मंथली बासठ हज़ार रुपये है और इसी वजह से ये शख्स चाहता है कि कहीं ना कहीं इस बासठ हज़ार रुपये में से इसको भी फिफ्टी परसेंट हर महीने के मिलने लग जाए और इसका गुजारा भत्ता चल सके। अब आप हमें कमेंट करके बताना कि क्या इस शख्स का जो कुछ भी कहना है वो बिल्कुल सही है या फिर गलत है, क्या इस महिला को हर्जाना देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। साथ ही हमारी वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।